नमस्कार व्यूअर्स, स्वागत है मेरे चैनल में। आप सबका स्नेह मुझे लगातार मिल रहा है। आशा करता हूँ आप सब मंगलमय होंगे। व्यूअर्स, आज की वार्ता इस बात पर आधारित है कि किस प्रकार मनुष्य को अपने और अपने पूर्वजों के कर्मों का फल मिलता है। वार्ता को अंत तक ध्यान से सुनिएगा। ये बड़ा ही आध्यात्मिक वार्ता है। इसमें आपको कई चीज़ें कर्मों के बारे में जानने को मिलेगा जो आपने आज तक नहीं जाना होगा। मैं कहना चाहूँगा व्यूअर्स, संसार के प्रत्येक प्राणी को अपने तथा पूर्वजों के कर्मों का फल भोगना ही पड़ता है। कितनी भी चालाकी कर लो, कर्म फल से आप नहीं बच सकते। कितना भी छुप छुप के कर्म कर लो, आपको कोई ना कोई तो देख ही रहा है। इससे मुक्ति कभी नहीं मिलती है। ये बात और है कि किस कर्म का फल कब मिलता है। जो कर्म ज़्यादा होते हैं उसे बाद में तथा जो कर्म जो कम होते हैं उसे पहले भोगने को मिलता है। वैसे व्यूअर्स, इसका कोई एक ही पैमाना ना होकर परिस्थिति तथा दैवी कृपा से निर्धारण होते देखा या सुना गया है। यदि अच्छे कर्म ज़्यादा हैं तो बुरे कर्मों का फल इसी जन्म में तथा अच्छों का फल अगले जन्म में या इस जन्म के बाद के दिनों में भोगने को मिलता है। यदि बुरे कर्म ज़्यादा हैं तो अच्छे कर्मों का फल इसी जन्म में तथा बुरे कर्मों का फल अगले जन्म में या इसी जन्म के बाद के दिनों में भोगने को मिलता है। व्यूअर्स, आध्यात्म तथा लोकाचार में ये बात कही गई है कि जैसा बीज बोओगे वैसा ही फल काटोगे। गोस्वामी तुलसीदास ने कहा है, जो जैसी करही तो तस फल चाखा। श्रीमद् भागवत गीता में कहा गया है कि मनुष्य अपने कर्मों का फल इसी जन्म में पाता है। इस संसार में रहते हुए फल की चिंता किए बिना कर्म करते जाना ही हर मनुष्य का कर्तव्य है। जो अपने कर्म नहीं करता वो पाप का भागीदार होता है।
व्यूअर्स, वास्तविक जीवन में कई बार ऐसा होता है कि मनुष्य के स्वभाव के विपरीत उसे कर्मफल मिलते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि अच्छे लोगों को बार-बार जीवन में बुरी तथा दुर्भाग्यपूर्ण घटनाओं का सामना करना पड़ता है, जबकि कई दुष्ट मनुष्यों को अनेक बुरे कर्मों के बावजूद भाग्यहीनता का कभी सामना नहीं करना पड़ता। ऐसे में अगर कर्म के अनुसार फल पाने जैसी बात का आंकलन करें तो ये पूरी तरह निराधार मालूम पड़ती है। यह कहना चाहूँगा, मनुष्य का वंश, उसका पूर्व जन्म, उसका पुनर्जन्म, बच्चे अपने माता-पिता का अंश होते हैं और उन्हीं का दूसरा रूप माने जाते हैं। उनकी सोच और स्थिति के अनुसार बच्चों का जीवन भी प्रभावित होता है। लेकिन इससे भी कई बहुत अधिक हर व्यक्ति का भाग्य और दुर्भाग्य भी आप अपने पारिवारिक कर्मों से जुड़ा होता है। इसलिए संभव है कि कोई मनुष्य अपने कर्म और स्वभाव में अति नेक दिल हो, लेकिन उसकी परिस्थितियाँ हमेशा उसे चुनौतियों तथा दुखों का सामना कराए। वहीं ऐसा भी संभव है कि एक अत्यधिक क्रूर व्यक्ति भी अपने भाग्य के बल पर जीवन का हर सुख पाए और हर चीज़ उसे आसानी से मिल जाए। व्यूअर्स, ये उनसे जुड़े पारिवारिक कर्मों के फल हो सकते हैं। इसलिए अपने साथ दूसरों की परिस्थितियों की तुलना करते हुए दुखी होने के बजाय हमें उसे अपना कर्मफल मानकर चलना चाहिए और ईमानदारी पूर्वक अपने कर्तव्यों का पालन करना चाहिए। एक और बात कही गई है शास्त्रों में, पूर्वजों से जुड़ता कर्मफल। पारिवारिक कर्मों या यूँ कहे पूर्वजों के कर्मों से जुड़े लोग कुछ ऐसी घटनाएँ या परिस्थितियाँ से जुड़ सकते हैं जिसका उनके वर्तमान वजूद से शायद ही कोई नाता हो। ऐसे लोग उन परिस्थितियों के भी जिम्मेदार ठहराए जाते हैं जो उन्होंने कभी किया ही नहीं। ऐसा भी संभव है कि हमें उस काम का क्रेडिट भी मिले जिसके लिए हमारा बहुत अधिक योगदान ना हो। अगर कोई व्यक्ति व्यूअर्स अपने पूर्वजों के कर्मों से जुड़ा होगा तो ज़रूरी नहीं कि यह हमेशा उसके लिए नकारात्मक ही होगा, बल्कि कई बार यह उसके लिए अच्छा भी होगा। यह तो ऐसे लोगों को मेहनत से कम आंका जाता है या मेहनत और उम्मीद से अधिक उन्हें मिलता है। ज़्यादातर ऐसे लोगों को परिवार में या तो उपेक्षा की दृष्टि से देखा जाता है या उनके हर किसी की बहुत अधिक उम्मीदें होती हैं। परिणाम ये होता है कि अगर परिवार में कुछ बुरा हुआ या उसके लिए वे जिम्मेदार ना भी हुए तो भी दोषी ठहराए जाते हैं। ये उनके लिए बेहद दुखी कराने वाला या अवसादपूर्ण परिणाम होता है।
इसके ठीक विपरीत ऐसा भी हो सकता है कि किसी भी प्रकार से परिवार की उन्नति हो या मान सम्मान मिले और उसे दिलाने में भले ही उस व्यक्ति का ना कोई अधिक प्रयास ना किया हो, लेकिन परिस्थितियाँ कुछ ऐसी होती है कि उसका पूरा क्रेडिट उसे दिया जाता है। ऐसे लोग त्यागी होते हैं और जीवन में अपने पूर्वजों के आशीर्वाद से आगे बढ़ते हैं। परिवार और उसके हर सदस्य के लिए उनके दिल में एक विशेष मोह होता है। अन्य लोगों की अपेक्षा उनमें परिवार के सदस्यों और परिस्थितियों के लिए अतिरिक्त समझ भी होती है। जिन घटनाओं या समस्याओं के कारण और निदान परिवार के बड़े भी नहीं समझ पाते, उन्हें आसानी से समझ आ जाती है। ऐसी स्थिति में करें क्या? जब खुद के कर्म का फल आता है, हमारे पूर्वजों के कर्मों का फल भी हमें भुगतना पड़ता है, तो क्या करना चाहिए? समभाव में रहने का प्रयास करें। इसलिए अगर हमारे साथ भी उपरोक्त परिस्थितियाँ हो है तो समझे हम भी अपने परिवार के कर्मों से जुड़े हैं। ऐसे में अगर हम बेवजह प्रशंसा मिले तो उस पर बहुत अधिक उत्साहित और खुश होने के बजाय अपनी वास्तविकता को याद रखना चाहिए। इसी प्रकार अगर अकारण कुछ बुरा होता है तो दुखी होने के बजाय सत्य को स्वीकार करना चाहिए। जो हो रहा है उसका आंकलन करना चाहिए और अपने दिल की पुकार को ही सुनना चाहिए। चाहे हालत अच्छे हो या बुरे, अपने दिल की आवाज़ को कभी भी अनसुना ना करें। यही हमें सबको हमेशा सही रास्ता दिखाएगी। पूर्वजों के गुणों का अनुसरण करें। हमें अपने पूर्वजों के गुणों का अनुसरण करना ही उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि देनी होती है। परमात्मा के वास्तविक स्वरूप को ना मानकर उसकी कथित पूजा करना अथवा अपात्र को दान कर देना, ऐसे कर्म क्रमशः कोई कर्मफल प्राप्त नहीं कराते, बल्कि पाप की भागी बनाते हैं। परमात्मा जिस जीवन में कोई विशेष अभ्युदय अनुग्रह करना चाहता है, उसकी बहुत सी सुविधाओं को समाप्त कर दिया करते हैं। पिता सिखाते हैं पैरों पर संतुलन बनाकर वह उंगली थाम कर चलना, पर माँ सिखाती है सभी के साथ संतुलन बनाकर दुनिया के साथ चलना, तभी वह अलग है, महान है। हमें पढ़ना एक गुना, चिंतन दो गुना, आचरण चौगुना करना चाहिए। परोपकारी, निष्कामी, सत्यवादी यानी निर्भय होकर मन वचन क्रम से सत्य का आचरण करने वालों को देव कहा जा सकता है। प्रेम करने का मतलब सम व्यवहार जरूरी नहीं, बल्कि समभाव होना चाहिए, जिसके लिए घोड़े की लगाम की भांति व्यवहार में कभी ढील देना पड़ती है और कभी खींचना भी जरूरी हो जाता है। व्यूअर्स, ये था कर्मों का फल, जो हर व्यक्ति को अपने कर्मों का और अपने पूर्वजों के कर्मों का भी भुगतना पड़ता है।
यदि आप देखें, पूर्वजों के कर्मों, कर्म भी उनके संतानों के भाग्य को प्रभावित करती है। फिर से बता दूँ, पूर्वजों के कर्म भी उनकी संतानों के भाग्य को प्रभावित करती है। दशरथ ने श्रवण कुमार को बाण मारा, जिसके फलस्वरूप माता पिता के शाप के कारण पुत्र वियोग से मृत्यु का कर्मफल भोगना पड़ा। किंतु इसका परिणाम तो उनके पुत्रों, पुत्रवधु समेत पूरे राज परिवार, यहाँ तक कि अयोध्या की प्रजा को भी भोगना पड़ा। सही कह रहा हूँ कि नहीं? भगवान राम भगवान होते हुए भी उसे कर्मफल से ना तो स्वयं मुक्त हो सकना सके और ना ही अन्य किसी को कर सके। इसी प्रकार बहलिया के प्राण से श्री कृष्ण के अंत भी कर्मफल का कारण ही हुआ था। संगति गुण अनेक फल, कहा जाता है कि संगति गुण अनेक फल। गेहूँ की नियति चक्की में पीसना है। गेहूँ से संगति करने के कारण ही घुन को भी चक्की में पीसना पड़ता है। देखा जाता है कि किसी जातक की पीड़ित होने पर उसके संबंधित मित्र भी पीड़ित होते हैं। इस दृष्टि से सज्जनों का संग साथ शुभ फल और अपराधियों दुष्टों का संग साथ अशुभ फल का पूर्व सूचना मिल जाती है। किसी भी अपराधी के संपर्क, उसका आतिथ्य या उपहार स्वीकार करना भयंकर दुर्भाग्य विपत्ति को निमंत्रण देना है। अतः यश अपयश, उचित अनुचित का हर समय विचार करके ही कोई काम करना चाहिए, क्योंकि इन्हीं से सुखद दुखद परिस्थितियाँ बनती है। इन्हीं के अनुसार भविष्य का निर्धारण होता है। वार्ता का अंत करने से पहले एक बार फिर से बता दूँ, पूर्वजों के कर्म भी उनके संतानों के भाग्य को प्रभावित करते हैं। दशरथ ने श्रवण कुमार को बाण मारा, जिसके फलस्वरूप माता पिता के शाप के कारण पुत्र वियोग से मृत्यु का कर्मफल भोगना पड़ा। किंतु इसका परिणाम तो उनके पुत्रों, पुत्रवधु समेत पूरे राज परिवार, यहाँ तक कि अयोध्या की प्रजा को भी भोगना पड़ा। भगवान राम भगवान होते हुए भी उस कर्मफल से ना तो स्वयं मुक्त हो सके और ना ही अन्य किसी को करा सके। इसी प्रकार बहलिया के बाण श्री कृष्ण के का अंत भी कर्मफल के कारण ही हुआ था। तो सोचिए व्यूअर्स, इस वार्ता में कितना सीख है। कर्मफल करते समय सोचिएगा कि परिणाम क्या आएगा, इससे आपके आने वाला जीवन सुखद और शांतिपूर्ण रहेगा। अपना ध्यान रखिएगा, चैनल शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, ताकि बाकी लोगों को भी यह ज्ञान उन तक पहुँचे, उनके जीवन में भी परिवर्तन आए, आध्यात्मिक उन्नति होए। धन्यवाद, फिर मिलता हूँ।
बीच में क्या है नदी के बीच में? ब्लैक ब्लैक।
तैरना तो हमें भी आता है, ऐसी बात नहीं है कि तैरना नहीं आता, मगर इस पानी में तैरने का सवाल ही नहीं पैदा होता। जल्दी
बीच में क्या है नदी के बीच में? Black black.